जैहिंद नहलो गाईज स्वागत है आपका आपके अपने यूटूब चैनल गियान दे होस्ट में और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ CRPF Constable Tradesman Online Form Mobile से कैसे फिल करना है इसके बारे में क्योंकि गाईज अब आपके एक अप्राइल से Complete Form सुरू हो चुके ले पाएंगे तो आप अगर इस वीडियो को देख करके इस form को भरेंगे तो आप इसको Mobile से भी बर पाएंगे और आपसे कोई mistake भी नहीं होगी तो चलिए शुरू करते और इसके बारे में पूरी प्रेकेंज से निकाली गई है जिसके form आप लोग 25 अप्राइल 2023 तक भर पाएंगे मेल के लिए 9105 पाद है और फिमेल के लिए 107 पाद है आप यहाँ पर जो आपके यह जो उपर वाले ट्रेड्स दिये गए है इन ट्रेड को छोड़ करके बाकी के जो ट्रेड है उन पर simple दस्वी पास से apply कर पाएंगे अब यहाँ पर आप आएंगे और आपको आने के बाद में यहाँ पर जानने को मिलेगा कि मैंने already यह form computer से कैसे fill करना है उसकी वीडियो बना दिये आप यहाँ पर इस वीडियो को वाच करके computer से कर form को भर रहे है तो भर सकते है अभी आप य mobile में game या फिर वीडियो देखते है उस way में आपको इस website को open करना है यानके mobile को चलाना है और यहाँ पर आने के बाद में अगर आपने अभी तक register नहीं किया तो आप register के उपर क्लिक करेंगे इसके उपर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको best browser recommend किये आप यहां से इसको इस पर आप 10 वी पास से apply कर सकते कोई experience नहीं मांगा बस आपको water carrier के जो काम है वो आने चाहिए जिसके आप मैं इसको select किया हूँ अब आप यह select करने के बाद में आपका जो नाम है वो पूरा नाम आप यहाँ पर 10th के certificate के according एंटर करेंगे फिर आपको यहाँ पर आपका number एंटर करना है आपका number बिल्कुल सही होना चाहिए और यह number दोबारा डाल करके आप verify करेंगे alternate mobile number के अंदर आप कोई अन्य नंबर देना चाहते है आपके phone का वो आप दे सकते ने तो आप चाहिए तो इस option को खाली भी छोट सकते है फिर आपको अपनी email id एंटर करनी है email id क पर क्लिक करेंगे यह जो capture code है वो आप यहां पर fill करेंगे और re-verify पर क्लिक करेंगे re-verify पर क्लिक करने के बाद में जो भी जानकरी आपने भरी है जिसे की आपका post name आपका नाम आपका mobile number और आपकी email id यह आपको यहां पर check box के उपर टिक करके बताने कि यहां मैंने सभी को verify कर लिया और सभी जानकरी सही है देन आप यहां पर submit पर क्लिक करेंगे submit पर क्लिक करने के बाद यहां से ok करेंगे और ok करने के बाद में जो आपका रेशन का जो process है वो complete हो जाएगा और अगर आप directly login नहीं होते है यानि कि आपके सामने आपका dashboard नहीं आता तो आप यहा है वह यहां पर डालेंगे capture code फिल करेंगे and then login कर लेंगे इसके बाद में guys आपके सामने यहां पर आपका dashboard इस तरह से आ जाएगा आप यहां पर go to application के उपर क्लिक करेंगे इस पर क्लिक करने के बाद फिर से आपके सामने यहां पर processing होगी और आपको best browser recommend किये जाएंगे तो है वह आपको यहां पर select कर लेना है फिर यहां से month और उसके बाद mid day तो आपकी date of birth आ जाएगी और आपकी उमर 18220 तक कितने साल कितने महीने की होती है वह भी आप यहां पर देख सकते है नेसलिटी में आप एस citizen of India select कर लेंगे and then यहां पर reservation category यहां कि कास्ट करेंगरी आप fees pay करने की हो सकता नहीं पड़े और मैं आपको पूरा process दिखा सकूँ अब आप यहां पर जो आपकी personal little है वो enter करेंगे तो जो भी आपके father का name है वो आप tent के certificate के according ही enter कीजेगा and then जो आपकी mother's का name है वो भी आप यहां पर enter कर दीजे then guys यहां पर आपका number और email ID दीग यह city preference देंगे पहली चोईस आप कौन सी state को देना चाहते है आपके exam center के लिए वह आपको select करना है उस state के कौन सी city को प्रिवेंस दे रहे हैं वह आप यहां पर select कर लीजे second choice आप कौन सी state को देना चाहते है वह आप select कर सकते हैं आप तीनों में चाहिए तो एक state select कर सकते है बड एडिशनल लिटेल में आपसे पोचागी कि आप गौर्मेंट सर्विस के अंदर हो गौर्मेंट इंपलोई हो अगर हां तो यस नहीं तो नहीं कीजिए फिर आपसे यह पोचागी कि आप 2002 जो आपका 1984 का दंगा हुआ था उसके डिपेंडेंट है विक्टिम है अगर हां तो य इंडिया सेलेक्ट करेंगे इस टेट आपकी जो भी है वो स्टेट आप यहां से सिलेक्ट करेंगे फिर आपकी जो सीटी है या फिर डिश्टिक है वो कौन सी है वह भी आपको सिलेक्ट कर लेनी है और आप यहां पर आपका पिन कोड एंटर करेंगे अब नीचे आपसे पो qualification का section आ चुका है यहाँ पर guys जो candidate ऐसी post पर apply कर रहे हैं जिस पर की experience मांगा है और ITI मांगी है तो उनको यहाँ पर ITI का विकल भी देखने को मिलेगा but मैंने ऐसा trade select किया जिस पर simply दस्वी पास से apply कर पाएंगे तो basically सबसे पहले यहाँ पर आते है articulation यानिके 10th की जानकारी तो 10th आपने किस board से किया है उस board का नाम आपको यहाँ पर खुद से type करना है फिर आपको बताने कि किस साल के अंदर आपने पास किया है वो साल आप यहाँ पर select कर लेंगे अब guys मैं आपको बताने वाला हूँ CRPF Constable Tradesman best book के बारे में जो कि SK books की है और SK books अगर आपको नहीं पता तो India का one of biggest book publication house है तो आप इनकी books के उपर बिल्कुल भी संदे नहीं कर सकते क्योंकि यह best quality की books आपको provide कराते हैं तो इन्होंने आपकी CRPF Constable Tradesman की book जारी कर दिये जो कि आप English और Hindi दोनों के अंदर purchase कर सकते इसी के साथ में इनका practice paper भी आता है आप यहाँ पर देख सकते यह भी आप English और Hindi के अंदर purchase कर पाएंगे इस practice set के अंदर आपको 26 paper देखने को मिलेंगे जिनके माद्यम से आप अपनी exam की preparation और भी अच्छे तरीके से और बहतर तरीके से कर पाएंगे तो अगर आप CRP up constable tradesman exam को crack करने के लिए best book ढून रहे है तो यह book आपके लिए best होने वाली है आप इस book को purchase कर सकते वीडियो के दिये गए description link से और अगर आपको कोई भी सवाल डाउट हो इस book को purchase करने में या फिर किसी अन्य जानकारी को ले करके तो आप comment के मादे में से पूछ सकते तो जाए इस book को purchase कर लीजे और अपनी तयारी को और भी speed दे दीजे इसके बाद है institute name यानि के आपने कौन से institute से कौन से school college से की है उसका नाम आपको यहाँ पर लिखना है अब आता है subject combination guys यह जो subject combination है यह mainly जो applicable होता है वो applicable होता है बारवी के column पर जिसमें कि आप से subject combination में PCM, PCP, Art, Commerce इसके बारे में पूछ जाता है बट यहाँ पर 10 के उपर भी नोने subject combination के जो column को दिया है तो वो क्यों दिया है तो normally जहां हम यहाँ पर इस column के अंदर जानकारी भरते है all subject या फिर not applicable बट यहाँ पर जैसे की subject combination आप से पोचे है तो आप यहाँ पर एक एक करके जो भी आपके subject के नाम है वो लिख दीजे अगर आप यहाँ पर all subject लिखते है या फिर not applicable लिखते है तब भी कोई problem वाली बात नहीं है आपका form बिल्कुल भी reject नहीं होगा इस चीज़ की मैं आपको guarantee दे सकता हूँ तो मैं आपको यहाँ पर अभी के लिए परिफेर कर रहा हूं कि आप चाहिए तो आपके जो भी subject percentage है मैंने percentage select किया है आपको बताना है आपके कितने नंबर आई थे वह आप marks obtained के अंदर लिखेंगे कितने में इस आई थे वह आप maximum marks के अंदर लिखेंगे percentage आपके automatically calculate कर ली जाएगी अब अगर आपने बारवी भी किया है तो आप सेम तरीके से बारवी की information देंगे आपको बताने कि किस board से किये किस साल के अंदर आपने पास की है वह आप यहाँ पर select कर लेंगे institute name के अंदर आपको school college का नाम देना है जहां से आपने बारवी की है फिर आपके number किस के अंदर थे वह आप यहाँ पर select कर लेंगे और अगर percentage से तो आपको बताने कि कितने number आए थे औ आप सेम तरीके से ऐसे ही जानकारी ita की भर पाएंगे जिसे कि अभी आपने 10-12 की भरी है and then guys आप save and next के उपर click करेंगे अब आपके सामने यहाँ पर guys जो document and payment का section है वह आ चुका है जहां पर आपको passport, size, photo, signature यह upload करना है तो आप यहाँ पर click to upload पर click करेंगे इस पर click करने क आपके बाद आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके photo का size 50-100 के भी format JPEG यह फिर JPG का रहना चाहिए और आप यहाँ पर browse to upload पर click कीज़े यहाँ पर भी आपकी photo file है वो आपको select करनी है और इस तरह से आपको select करके open कर लेना है तो आपको photo यहाँ पर इस तरह से upload हो जाएगा फिर आपको यहाँ पर जो 10th का certificate है जो mark sheet है वो upload करनी है इसका जो format है वो कैसा है वो भी आप जान लीजे इसका format PDF में भी है JPEG में भी है और JPG में यानिकि इनमें से किसी में भी आप upload कर पाएंगे size 100-1 MB के बीच में रहना चाहिए तो browse to upload के उपर click कीज़े यहाँ पर भी कर देंगे इन सभी के उपर click करने के बाद में जो verification code है security code है वो आप यहाँ पर डालेंगे और preview यानिके आपने जो भी जानकरी भरी है इन सभी को जाच कर लेंगे कि हाँ सभी जानकरी सही है and then आपको submit पर click करना है submit पर click करने के बाद आप यहाँ पर देखेंगे यह और application form has been submitted successfully जो candidate is form को general OBC से भर रही है उनको यहाँ पर इसके बाद में payment के page पर transfer किया जाएगा यानिके जैसे आप submit करते हैं तो आप payment के page पर पहले जाएंगे जैसे fees जमा कर देंगे उसी के बाद आप यहाँ पर आपके form का final print out ले पाएंगे अगर आपके पास अभी printer आपको पसंद आया होगा कोई सवाल राउट रह गया हो तो कमेंट के माद इमसे पूछ ली जगा सो थैंक्स फॉर वाचिंग जैहिंद